Lay off lay off lay off आजकल हर जगह ले ऑफ़ की चर्चा चल रही है। आप लोगों को पता ही होगा कि जैसे बड़ी बड़ी कंपनियाँ जो हैं Google Microsoft अमेजन इन लोगों ने, इन इन कंपनियों ने अपने एम्प्लॉयज़ को फायर करना चालू कर दिया और बहुत सारे कर चुके हैं और आगे भी करने वाले हैं। कभी एक टाइम ऐसा था, पिछले महीने तक शायद, एक दो महीने पहले तक Google अमेजन Microsoft और मेटा यानी फेसबुक इनको सबसे ज़्यादा सेफेस्ट प्लेस माना जाता था काम करने के लिए। लेकिन अब ऐसा नहीं रहा। ऐसा क्यों नहीं रहा? क्योंकि Google ने अभी भी हिस्ट्री का सबसे बिगेस्ट ले ऑफ़ किया है। और Microsoft ने भी अनाउंस कर दिया है कि हम 2023 जो फाइनेंशियल ईयर है, उसमें दस हज़ार एम्प्लॉय को फायर करने वाले हैं। तो अगर हम मोटा मोटा देखें Google अमेजन Microsoft मेटा इन सबने मिला के लगभग पचास हज़ार एम्प्लॉयज़ को फायर कर दिया अब तक। मार्क जुकरबर्ग जो हमारे भाई साहब हैं फेसबुक के ओनर अब वो फेसबुक को ऑन करते हैं और इंस्टाग्राम को भी ऑन करते हैं व्हाट्सअप को भी ऑन करते हैं। तो इन्होंने लगभग ग्यारह हज़ार एम्प्लॉयज़ को नवंबर में लास्ट ईयर फायर किया है। मतलब ये फायरिंग ऐसी हुई है मतलब इसमें लॉयल्टी वगैरह सबको, सब चीज़ें ताक पर रख दी गई हैं एम्प्लॉय की लॉयल्टी वगैरह। जो लंबे समय से काम कर रहे थे, उनको भी उन्होंने नहीं बख्शा है। Google से तो सबसे ज़्यादा जो लोग नाराज़ हैं, जो उनके फायर्ड एम्प्लॉयज़ है ना, वो सबसे ज़्यादा नाराज़ है। उनका कहना है कि सत्रह बिलियन डॉलर का प्रॉफिट हुआ है Google को सितंबर क्वार्टर में। उसके बावजूद भी वो फायर कर रहे हैं। वो बोल रहे हैं कि जो सुंदर पिचाई है इंडियन ओरिजिन के Google के सीईओ उसको बोर्ड से हटा देना चाहिए। कुछ एम्प्लॉय ऐसे हैं जो फायर हुए हैं, वो कम से कम 20 साल से कंपनी से जुड़े हुए हैं। उनको भी उनकी लॉयल्टी को भी कंसिडर नहीं करा गया, उनको भी फायर कर दिया गया। दो तरह की बहस जो है मार्केट में छिड़ गई है आईटी सेक्टर में। दो वो क्या है कि क्या ये लॉयल्टी मैटर करती है? आप अपनी कंपनी में कितना लंबे समय काम कर रहे हैं, कितना मेहनत से काम कर रहे हैं, क्या ये मैटर करती है कि आपको लॉयल रहना चाहिए अपनी कंपनी के प्रति? या पैसों के लिए एकदम से जब आपका दिल करे, ये छोड़ के चले जाना चाहिए, जब भी आपको सुटेबल लगे। और दूसरी बहस ये छिड़ गई है, जो बड़ी बड़ी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनियाँ हैं, उनमें भी आपकी जॉब सेफ़ है या नहीं? जिनको सर्विस बेस से एक बेहतर माना जाता था कि एक बार चले जाओ तो लाइफ सेट है तो वो उन्हीं में हायरिंग सॉरी फायरिंग हो रही है। और जैसे मेरी एस सी एल वगैरह में भी ज़्यादा हुई है फायरिंग लेकिन फिर भी अगर सर्विस कंपनी माना जाए तो कम फायरिंग कर रही है, इन, इनके मुताबिक। अमेजन और ये सब बड़ी बड़ी कंपनी है, ये ज़्यादा फायरिंग कर रहे हैं, जो जिनमें ज़्यादा सेफ़ मानी जाती है। चलो सर्विस में मान लिया सर्विस बेस्ड कंपनी में तो मान लिया कि जॉब उतनी सेफ़ नहीं होती, लेकिन फिर भी वो कम लोग फायर कर रहे हैं, ये लोग ज़्यादा फायर कर रहे हैं। तो ये दो तरह की बहस जो है ऑलरेडी छिड़ चुकी है। और कंपनीज जो है, अपने एम्प्लॉयज़ को कॉस्ट कटिंग के नाम पे, अपना प्रॉफिट बनाए रखने के नाम पे, अपने पुराने से पुराने एम्प्लॉयज़ को फायर कर दे रही हैं उन, उनको छोड़ दे रही है मतलब वो अब लॉयल्टी का सेंस रह गया कि नहीं रह गया, और वो उनको बेघर छोड़ दे रही है। मतलब आप सोचो कि आप बीस पच्चीस साल के एक्सपीरियंस पे बंदे हैं और उनको जॉब भी मिलना मुश्किल रह जाती है मार्केट में ना, क्योंकि ऑलरेडी इनका, उनका इतना एक्सपीरियंस इतना ज़्यादा हो चुका है तो उनके लिए जो वैकेंसी होती है बहुत कम होती है। कुछ एम्प्लॉय ऐसे थे, जैसे Microsoft में एक बंदा था, वो 21 साल से काम कर रहा था और एक बंदा था 16 साल से Google में काम कर रहा था, उनको और बिना प्रायर इंटीमेशन के ही उनको फायर कर दिया। मतलब होता है ना कि आपको तीन महीने का नोटिस पीरियड दे दिया फायर करने से पहले, तो इन लोगों को ऐसे, इनके साथ ऐसा भी नहीं हुआ, इनको बस कर दिया, आप कल से मत आइए, वो भी Microsoft और Google जैसी बड़ी कंपनियों में। तो वो कह रहे हैं कि कि एम्प्लॉय जो है वो कितनी जल्दी जल्दी फ्रिक्वेंटली चेंज कर रहा है, तो उसको जज मत करो उसकी लॉयल्टी के बेस पे कि उसने पास्ट में कितनी कंपनी चेंज करी है। जब कंपनी खुद उनकी लॉयल्टी जब अपनी अपने एम्प्लॉयज़ की लॉयल्टी को वैल्यू नहीं कर रही है, तो आपने जो आपका एम्प्लॉय है वो क्यों आपके प्रति लॉयल रहेगा। ये एक अंकुर केशरवानी करके सॉफ्टवेयर इंजीनियर है वॉलमार्ट में, उन्होंने पोस्ट करी है LinkedIn पे। तो हमें इससे क्या हमें सीख मिलती है ना कि आप लोगों को, मतलब जैसे Google में बहुत से लोगों ने 20 साल तक काम किया है, लगभग उसने अपनी, आप अगर गवर्नमेंट जॉब में जाते हैं ना, तो अगर वो कोई 25 या 30 साल की उम्र में जॉब पाता है तो 30 साल बाद रिटायर हो जाता है। तो लगभग 20 साल उसने अगर प्राइवेट सेक्टर में Google में उसने काम करा है तो लगभग उसने आधी लाइफ उसने वहाँ लगा दी अपने, पूरा लॉयल रह के, और उसको भी उसने निकाल दिया। और वो अब तो हमें हमें लेसन ये मिलता है इससे कि कंपनी आपका घर नहीं है, ठीक है ना। आपको ये नहीं समझना चाहिए कि मैं इस कंपनी का पार्ट हूँ या मेरी कंपनी में और मेरी टीम मेरी फैमिली है, कभी नहीं। आपको कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि इस कंपनी का वर्क कल्चर बहुत अच्छा है, या कैंटीन है, खाना फ्री में मिलता है, कैब है, फलाना ढिकाना नहीं। आपको देखना है कि आपको सीख रहे हो वहाँ पे नहीं, और वो सीख कर आपको चेंज करो। पैसे के लिए काम करो, ना कि कंपनी के लिए, ना कि बॉस के लिए। आप देख सकते हैं ना कि चलो जिसको लॉस हो रहा है वो तो बात समझ में आती है, Google ग्रोथ हो रहा है और स्टेबल है, प्रॉफिट करा है उन्होंने, उसके बावजूद भी मतलब सत्रह बिलियन बहुत होते हैं, सत्रह बिलियन डॉलर बहुत होते हैं, उसके बावजूद भी उन्होंने लोगों को फायर किया है। एक पुलकित पाहवा करके लीड प्रोग्रामर मैनेजर था Google पे, उन्होंने लिखा है कि यार मतलब दुनिया में हर कंपनी में ले ऑफ हो रहा था, लेकिन आ, हमें ऐसा नहीं लग रहा था कि हम लोगों को हमारी कंपनी में भी ऐसा होने वाला है। तो उनको भी आ, मतलब कि लेडी है वो उन्होंने कहा कि बाकी कंपनियों में हो रहा था, हमें नहीं लग रहा कि हमारी में भी होने वाला है तो हम बेफिक्र थे इस चीज़ के लिए, है ना? तो Google भी ऐसा करेगा, इसका उनको विश्वास नहीं था और उनको विश्वास नहीं हो रहा है कि इतने सालों से जिनके साथ वो काम कर रहे थे, पंद्रह से, पंद्रह साल से, बीस साल से, अब उन सबको छोड़ के अचानक से जाना पड़ेगा और Google वाले एम्प्लॉयज़ को भी दूसरी कंपनी में जॉब ढूंढनी पड़ेगी। और ये तो ईजी खैर मतलब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, Google वाले एम्प्लॉयज़ को तो आसानी से जॉब मिल भी जाती है, अगर वो टेक्निकल पर्सन है, कोई भी प्रोफ़ाइल में हो, Google ठप्पा ही लग गया आराम से, पर लेकिन Google तक के लेवल तक की कंपनी में तो दोबारा कभी जाएगा नहीं, उससे बड़ी कोई कंपनी है नहीं, है वो ऑलरेडी फायर कर रही है, को उसको भी थोड़ा कम लेवल की कंपनी में सेटिस्फाई करना पड़ेगा। और इससे भी बुरी बात Google ने क्या करी है ना, सुंदर पिचाई को जो गाली पड़ रही है वो मुझे लग रहा सही पड़ रही है। एक आठ महीने की प्रेग्नेंट लेडी थी, उसको भी Google ने फायर कर दिया। उसका नाम था Katherine, है ना, और सिर्फ एक महीने एक हफ्ते बाद ही उसकी डिलीवरी होने वाली थी और वो लीव लेने वाली थी और उसको उससे पहले ही फायर कर दिया। और उसको फायर का कैसे आया, नोटिस कैसे मिला उसको, फ़ोन पे मैसेज आया। और जो हो क्या रहा है कि जो लोग काम कर रहे हैं ना ऑलरेडी कंपनी में, उनका काम करते करते उनका अकाउंट डीएक्टिवेट हो जा रहा है, है ना। आ, कोई और जो कोई एक बंदा तो ऐसा था जो किसी का इंटरव्यू ले रहा था और इंटरव्यू लेते लेते ही उसको फायरिंग का नोटिस आ गया। और मतलब एक जो जिसका सिस्टम डीएक्टिवेट हुआ उसको तो कोई कम्युनिकेशन ही भी नहीं हुआ पहले, कोई मैसेज नहीं आया, कोई ईमेल नहीं हुआ, सिर्फ सिस्टम डीएक्टिवेट हो गया। मतलब इन इतना अनप्रोफेशनल Google जैसी कंपनी में भी चल रहा है, तो आप छोटी मोटी सर्विस कंपनी में काम कर रहे हो तो वहाँ आप खुश रहिए। तो हम लोगों को यही सीख मिलती है इससे कि मतलब आप किसी भी कंपनी में काम कर रहे हो, अगर आपको पैसा अच्छा मिल रहा है और आप अपनी लाइफ से खुश हैं और सीखने को मिल रहा है आपको ना, तो आप टेंशन लो ही मत कि मैं Google में हूँ या फेसबुक में नहीं हूँ या कहाँ नहीं हूँ, कौन सी बड़ी कंपनी में होना चाहिए था मुझे, नहीं, उससे मैटर करता ही नहीं है। आपको पास जॉब होनी चाहिए, पैसा आना चाहिए और आप जल्दी जल्दी चेंज करिए। एक कंपनी में दो साल से ज़्यादा तो रहना ही नहीं चाहिए मेरे, अगर करियर की शुरुआत में है तो एक साल डेढ़ साल मैक्सिमम के मैक्सिमम। अब आप ये देखिए, इतनी बड़ी जो कंपनीज हैं, Microsoft, Amazon, sir, A W S और Google, ये लोग ना इतना इनका इंटरव्यू क्लियर करना कितना टफ होता है। हम जैसे मेरे जैसे मिडिल लेवल के बंदे हैं वो तो इंटरव्यू के लिए अप्लाई भी नहीं करता हूँ मैं तो कभी Google वगैरह के लिए ना, इतना आ, मैं तो नाम से ही घबरा जाता हूँ कि भैया उधर तो नहीं मैं जा पाऊँगा, मुझे पता है, अपने लेवल पता होता है इंसान को कि कौन कितने पानी में है। उसमें आपको सात मिनिमम राउंड होते हैं, ग्यारह मैक्सिमम राउंड होते हैं Google में जाने के लिए, Microsoft में जाने के लिए। इतने सारे अप्रूवल लगते हैं, फिर ट्रेनिंग होती है, तब जाके आपको ज्वाइनिंग होती है। इतना प्रोसेस होने के बाद आप जॉब लेते हो, फिर वो पंद्रह बीस साल आपने वहाँ काम कर भी लिया, उसके बाद भी आपको ले हो गया।
मैं हमें, मैं सिर्फ़ Google और Microsoft का ही रेफरेंस ले रहा हूँ क्योंकि इसी को लोग अपना सपने में देखते हैं। बाकी मैं सब, मैं सभी कंपनियों की बात कर रहा हूँ। आपको किसी भी कंपनी को सीरियसली नहीं लेना है, आपको जल्दी जल्दी जॉब छोड़नी है, ये और अपनी स्किल्स अप टू डेट रखनी है। आपको कोई ले ऑफ़ नहीं कर पाएगा। अगर आपको कोई ले ऑफ़ कर रहा है तो आपके पास एक सेकंड प्लान होना चाहिए ऑलरेडी कि अगर मेरे को किसी दिन ले ऑफ़ कर दिया तो मैं अगले दिन ये एक प्लान एग्जीक्यूट करूँगा, मेरे को दोबारा जॉब मिल जाएगी। है ना? अब आप लोगों को भी सोचना होगा कि जो आपको सिर्फ़ प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में जा, जो जा रहे हैं वो सर्विस कंपनी से ज़्यादा पैसा दे रही है तो वहाँ पे जाना क्या सेफ़ रहेगा? नहीं, ऐसा नहीं रहेगा। आपको जॉब सिक्योरिटी के मामले में, स्टेबिलिटी के मामले में दोनों को इक्वल ही कंसीडर करना है। पैसा वो ज़्यादा दे रही है, ठीक है, जैसे भी आपकी जॉब सर्विस बेस्ड कंपनी में सेफ़ नहीं है, वैसे ही वहाँ पर सेफ़ नहीं है। और मैं तो ये लग रहा है कि सर्विस बेस्ड कंपनियाँ कम फायरिंग कर रही हैं और प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी ज़्यादा फायरिंग कर रही हैं। और जो लोग अभी सर्विस बेस्ड कंपनीज में हैं या किसी छोटे कंपनी पे भी हैं या कहीं पर भी हैं, तो उन लोगों को क्या तरीका है ले ऑफ़ से बचने के लिए? क्या उनको घबराना चाहिए? नहीं, नहीं घबराना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आपने कोई जुगाड़ से कंपनी में जॉब ले ली है या आपकी कंपनी मास हायरिंग कर रही थी तो वो फिर मास फायरिंग भी करती है और आप सोचते हैं कि मेरे को तो यार ज़्यादा काम करना नहीं पड़ रहा है और आप किसी पुरानी टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं और अपडेट नहीं कर रहे हैं अपने आप को ना। मान लो एक टाइम पहले आप सिर्फ जावास्क्रिप्ट करके या जे क्वेरी करके एच करके जॉब ले ले रहे थे, लेकिन आज नहीं, ऐसा नहीं है। आज सबको रिएक्ट आनी चाहिए, एंगुलर आनी चाहिए ना फ्रंट एंड के लिए भी, और आजकल फुल स्टैक मांगते हैं। तो आपको अपडेट, आपको अपनी स्किल अपडेट करनी पड़ेंगी, तो आपको टेंशन लेने की बात ही नहीं है। अगर बाई चांस उस कंपनी के पास आपके पास पैसा नहीं रहा है तो वो आपको फायर कर भी दे रही है, तो आपके लिए और बहुत सारी जॉब आप ऑलरेडी ओपन है। मेरी खुद की कंपनी में चार सौ ओपनिंग है अभी भी, फायरिंग के फेज में भी। तो हमेशा जॉब रहती है अच्छे डेवलपर्स के लिए। दिक्कत उनको होती है जो अपने आप को अपडेट नहीं कर रहे और कंफर्ट जोन में चले गए हैं अपनी कंपनी में, क्योंकि वहाँ मान लो हो सकता है कि कम काम आ रहा हो, है ना, और तो बस वो काम एक दो घंटा काम करा, पूरे दिन ऐश करी, और ऐसे कम ही होता है, लेकिन होता है बहुत से प्रोजेक्ट्स में कि लोग अब दूसरी टीम के दूसरे मेंबर पे सारा काम छोड़ देते हैं और खुद काम करते हैं। तो ऐसे लोग फायर बहुत जल्दी होते हैं। अगर और आप फिर भी काम भी कर रहे हैं और आपको आता भी फिर भी फायर हो रहे हो किसी और रीजन की वजह से, तो भी आपको आराम से बहुत जॉब मिल जाएगी, क्योंकि आपने आपको आता है, आप आपने अपडेट किया है अपने आप को। कौन सी कंपनी में मिल रही है उससे मैटर नहीं करता। स्टेबल होनी चाहिए। जैसे मान लो इन्फोसिस है और ये ये कंपनी है, वो बहुत मास हायरिंग करती हैं और फिर मास फायरिंग भी करती हैं, क्योंकि वो प्लेसमेंट एजेंसी के थ्रू कॉलेज वाले कांटेक्ट करते हैं उनसे, फ्रेशर्स को बहुत हायरिंग कर लेती हैं उनकी, और फिर बाद में ट्रेनिंग के बाद छटनी कर देती हैं, है ना। तो ऐसी कंपनी की बात अलग है।
तो अगर उसमें भी आप सीखते हैं और अच्छा परफॉर्म करते हैं तो आपकी जॉब पक्की हो जाती है। और प्राइवेट सेक्टर में अगर आप हैं तो आप ये मत सोचो कि मेरी जॉब पक्की है। चाहे आप जॉब की कहीं ऑलरेडी काम कर रहे हैं तब भी ये नहीं सोचना चाहिए। आपको हमेशा इंटरव्यू मोड में रहना चाहिए, हमेशा हर टाइम कि आप आ, आज आपका इंटरव्यू होगा और आप उसको क्लियर कर लेंगे। इस मोड में आपको हर टाइम आपकी प्रैक्टिस रहनी चाहिए। सिर्फ़ यही तरीका है रिसेशन से बचने का और रिसेशन बाई चांस आपका ले ऑफ़ हो भी गया तो दोबारा जॉब लेने का। तो बस इतना मेरे को कहना है sir. Thank you so much. Video पसंद आई तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much, bye.